दिल्ली के बुराड़ी इलाके में बना जोहड़ में हजारों की संख्या में मरी मछलियां। इतनी बड़ी संख्या में मछलियों के मरने से इलाके में फैला महामारी का खतरा। मछलियों के मरने से जोहड़ का पानी हुआ जहरीला। आसपास के लोगों का रहना और खाना खाना तक हुआ दुश्वार। बदबू के कारण जोहड़ के चारों तरफ रहने वाले लोग नारकीय जीवन जीने को मजबूर लोगों का कहना कई दिनों से कर रहे थे जोहड़ की सफाई की मांग। गंदे पानी में जहर फैलने के कारण मछलियों के मरने की आशंका। कई लोगों का कहना मछलियों के मरने से आ सकती है प्राकृतिक आपदा। राजधानी दिल्ली के बुराड़ी इलाके की तोमर कॉलोनी में बने जोहड़ में अचानक हजारों मछलियां मरकर तैरने लग गई। इसे देखकर इलाके में अफरा-तफरी का माहौल हो गया। मछलियां इतनी ज्यादा थी कि जोहड़ में जहां तक नजर जाए वह मरे हुए मछलियों का ढेर नजर आ रहा है।
सर ये तोमर कॉलोनी का जोहड़ है और लाखों मच्छियाँ मर गई हैं इसमें और बदबू इतनी हो रही है कि यहाँ पे खड़ा नहीं हो जा रहा।
हम्म। हम्म। हुआ कैसे, क्या पता चला?
सर कुछ नहीं पता है कैसे मरी है, लेकिन सुबह देखा तो यहाँ पे काफ़ी सारी मच्छियाँ मरी थी,
अभी सब ऊपर आ गई हैं।
सब ऊपर आ गई हैं, मच्छियाँ मच्छियाँ मरी हैं।
तो जहां तक देख रहे हैं हम्म। हम्म, क्या समझ में आ रहा है?
हो सकता है प्राकृतिक आपादा है, कुछ होने वाला कुछ बड़ा,
हम्म, या फिर
या फिर किसी ने कुछ हरकतबाजी करी है, कुछ डाला है इसमें दवाई वगैरह।
हम्म, तो इतनी मछलियां मरी हैं बच्चों।
सर यहाँ पे खड़ा नहीं हो जा रहा, बच्चों को खाना खाना मुश्किल हो रहा है यहाँ पे, इतनी स्मेल हो रही है।
इतनी ज्यादा संख्या में मछलियों के मरने से इलाके में बदरी फैल गई। दरअसल यह जो है तोमर कॉलोनी की रहा इसके बिल्कुल बीचों बीच बना हुआ है और स्थानीय लोग कई दिनों से इसकी सफाई की मांग कर रहे थे, लेकिन जनप्रतिनिधि और अधिकारियों के कानों में जूं तक नहीं रही थी। आज अचानक से हजारों मछलियों के मरने से अब यहां रहने वाले लोगों को बीमारी का खतरा बना हुआ है। जुहू के पानी इन मछलियों के मरने से दवाइयां हो चुका है और इनका कहना है कि आसपास के जानवर इसी जगह का पानी पीते हैं, जिनके कारण उनके मरने का भी डर बन चुका है। साथ ही साथ इतनी मछलियां मरने से इलाके में बुधवार इस कदर हो चुकी है कि यहां लोगों का रहना और खाना खाना तक दूभर हो गया। स्थानीय लोग जोहड़ के संरक्षण को लेकर के पहले भी काफी लंबे समय से लड़ाई लड़ रहे हैं और यहां तक कि शिकायतों का एक पूरा पुलिंदा बन चुका है, लेकिन इन शिकायतों पर कार्यवाही तो दूर की बात, बुराड़ी इलाके के जोहड़ और भी बदतर होते जा रहे हैं, जिसका उदाहरण आज अचानक हुई मछलियों की मौत से सामने आ गया। मछलियों के मरने का अभी तक कोई पुख्ता कारण किसी की समझ में नहीं आया। किसी का कहना है कि जिला का पानी जहरीला होने के कारण इतनी बड़ी संख्या में मूसली का मर गई और कुछ का कहना है कि किसी शरारती तत्वों ने जानबूझकर जहां में विवाह विवाह जिसके कारण यह मूसली हमारे ऊपर आ गई। वहीं कुछ लोग यह भी खराब है कि इतनी बड़ी संख्या में अचानक एक साथ मछलियों का मरना किसी प्राकृतिक आपदा का संकेत हो सकता है। कारण चाहे कुछ भी हो, राजस्थानी लोग जल्द से जल्द इस तालाब की सफाई की मांग कर रहे हैं, जिससे यहां के लोगों को नारकीय जीवन से छुटकारा मिल सके, क्योंकि इन मछलियों के मरने से ना तो कोई खाना खाता रहा है और ना ही घर के खिड़की दरवाजे खोलकर सांस ले पा रहा है।